तो दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता है कि रंगो का मौसम, होली का मौसम यहाँ पर आ चुका है, ऐसे में जो फ्लिपकार्ट की बिग सेविंग डेज है, वो भी यहाँ पर इस मौके पर आ चुकी है, तो अभी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, टॉप त्री ऐसे कम पर काफी स्वीड स्पॉट यहाँ पर हो जाता है, और अभी के टाइम पर सेल के अंदर काफी कमाल स्मार्टफोंस देखने को मिल रहे हैं, और जो लास्ट जो एक बोनस लील बताऊंगा ना भाई, वो जरूर से देखके जाना आपको और गैजम हो जाएगा, उस डील को द 12,000 रुपे में देखने को मिल रहा है, और यहाँ पर आपको 1000 रुपे का और डिसकाउंट देखने को मिल रहा है, ICICI के कार्ड के उपर, और इसके बाद जो एफेक्टिव प्राइसिंग हो जाती है, वो जाती है सिर्फ उसी 22,000 रुपे, और 22,000 रुपे में भाई सबसे प प्रमाल का आपको देखने को मिलता है, 10-bit पैनल यहाँ पे हो जाता है, हाई-यर, PWM, Dimming, HDR, 10+, वगरा, बर-बर के सभी चीज़े देखने को मिलती है, आप जो performance है, यहाँ पे वो भी तगडी इसके अंदर दी गई है, यहाँ पे आपको Qualcomm का Snapdragon 778G वाला चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि आपको पता है कि सिफ नाम का 7 सीरीज है, आल्मोस्ट आपको flagship वाली performance यहाँ पे देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको UFS 2.2 वाला storage देखने को मिलता है, LPDR 4X वाला इसके अंदर RAM देखने को मिल जाता है, रेर साइड पे optics के अंदर यहाँ पे चलते हैं, तो यहाँ पे आपको 108MP का main sensor देखने को मिल जाता है, और हाँ दो और sensor है, ultra wide और यहाँ पे macro, उसके लाब front camera दिया है 16MP का, अब दोस्तों यहाँ पे आपको 5000MH की बैटरी देखने को मिल जाता है, और साथ में 67W की fast charging and support भी देखने को मिलता है, dual stereo speakers के साथ में आता है side mounted fingerprint scanner देखने को मिल जाता है, overall बाई काफी तगला smartphone यहाँ पे हो जाता है, SBI HDFC bank की ओपर 2000 रुपे का दो effective pricing यहाँ पे हो जाता है, 24,000 रुपे में आपको वाला smartphone देखने को मिल रहा है, सबसे पहले तो भाई back side से premium है, यहाँ पे आपको glass build देखने को मिल रहा है 24,000 रुपे के अंदर, उपर से यहाँ पे जो display है वो भी कहीं से कम नहीं है, 6.7 inches का यहाँ पे आपको एक AMOLED display देखने को मिल जाता है, और एक E4 AMOLED पैनल यहाँ पे हो जाता है, 120 Hz की high refresh rate के साथ में आता है, उपर से यहाँ पे आपको Dolby Vision भी देखने को मिल रहा है, इस price range के अंदर, performance के अंदर भी कहीं से कहीं तक कम नहीं है, Qualcomm का Snapdragon 870 देखने को मिलता है, जो कि आपको पता ही है, one of the most stable chipset हो जाता है, last year का यहाँ पे, अब यहाँ पर एक और चीज है कि यहाँ पे आपको UFS 3.1 वाला storage इसके अंदर देखने को मिल रहा है, और LPDDR5 वाला RAM देखने को मिल रहा है, जो कि इस price range में, और किसे भी smartphone में दिया लेके ढूंदो के तब भी आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाला है, और overall यहाँ पे camera setup भी काफी अच्छा है, साथ में यहाँ पे आपको 4500 mAh की battery देखने को मिल जाती है, 67W की fast charging का support देखने को मिल जाता है, अब यहाँ पर भी आपको side mounted finger wind scanners के अंदर देखने को मिलता है, और साथ में यहाँ पे आपको dual stereo speakers का support भी देखने को मिल जाता है, अब यहाँ पे हमाई लिस्ट का जो तीसरा smartphone है भाई वो guess करना यहाँ पे बिल्कूल भी मुश्किल नहीं है, जी हाँ पे हम बात कर रहे हैं Realme 10 Pro Plus के बारे में, अब यहाँ पे अगर आप flip card के अपर देखते हो, अभी के time पे आपको यहाँ पे 25,000 रुपे का देखने को मिल रहा है, लेकिन 1250 रुपे का access के cards के अपर आपको discount देखने को मिल रहा है, तो वो यही है, यही है, यही है, अब यहाँ पर जो display है, वो आपको curved AMOLED display देखने को मिल जाता है, जिसका जो size है, वो है 6.7 inches का, 120 Hz का high refresh rate देखने को मिलता है, 10 bit panel यहाँ पे हो जाता है, high PWM dimming देखने को मिलता है, high TSR देखने को मिलता है, डिस्पले कहीं से कहीं तक कम नहीं है, performance भी अच्छी खासी देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको MediaTek का Damocity 1080 वाला chipset देखने को मिल जाता है, UFS 2.2 वाली storage के साथ में आता है, LPDR 4X वाली यहाँ पे आपको RAM देखने को मिल जाती है, रेर साइड में आपको triple camera setup देखने को मिल जाता है, main sensor है 108MP का और 8 और 2MP के दो और sensor देखने को मिल जाता है, front selfie camera रखा गए, यहाँ पे 16MP का OIS नहीं है, तो यह चीज़ यहाँ पर कुछ लोग कमी खल सकती, इसके लावे स्मार्टफोन को power देती है, 5000 mAh की बैटरी और 67W की fast charging का support देखने को मिल जाता है, अब यहाँ पे आपको in display fingerprint scanner देखने को मिल रहा है, इस price range में AMOLED display के साथ काफी साही चीज़ आती है, dual studio speakers के साथ यहाँ पे भी यह वाला स्मार्टफोन आता है, आप दोस्तों यहाँ पर जो main USB स्मार्टफोन की जिन लोग को यह चाहिए कि मेरे को बहुत ज़्यादा high performance यहाँ पर नहीं चाहिए, तो 25,000 में कैसे बोल रहा है, तो अभी का टाइम पर renewed, refurbished की list में भी Amazon के पर list हुआ हुआ है, renewed अगर आप खरीज सकते हो, आपको उसे कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर भी आपको 7 दिन का replacement देखने को मिलता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, भाई, under 25,000 म में यहाँ पर आपको सबसे पहले looks देख लिए, polycarbonate का build है, लेकि looks काफी तगड़ी है, और उपर से यहाँ पर जो performance है ना भाई, मतलब पूछो मत भाई, यहाँ पको Qualcomm का Snapdragon 888 वाला chipset देखने को मिल जाता है, LPDDR5 वाला RAM देखने को मिलता है, UFS 3.1 वाला storage देखने को मिल Rare Sideway 48 Megapixel का triple camera setup देखने को मिलता है, OIS के साथ में यहाँ पर आता है, 16 Megapixel का front camera है, तो भाई, जो smartphone है ना काफी तगड़ा है, smartphone को यहाँ पर power देती है, 4600 EBS की बैटरी, 67W की fast charging का support यहाँ भी देखने को मिल जाता है, भाई, overall अगर कोई killer smartphone इस price में अगर आप फजा सकते हो यह इस deal से best कोई deal है ही नहीं भाई, तो यह चीज है, बाकि आपको वीडियो कैसी लगी, comment section में जुरू से बता रहा, links दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आपको चहां से आगे, आप डिरेक्ट नी खरीच सकते हो, hassle free यहाँ पे, और इस वीडियो के लितने है, मुझे यह आपको वीडियो पसंद आगे, वीडियो को लाइप जरूर से कर देने, चानल पर नुए पहले बराभे चैनल को सब्स्क्राइब करके बैल आकन को जरूर से बाद देने, और मैं मिल तो हमें शेक्ता आपसे नेक्स्ट वीडियो दो तक के लिए और टेक केर